तो गाइस वेनम का ओफिशल टेलर सामने आ चुका है जिसमें हमें आखिरकार वेनम का प्रॉपर लुक मिल ही गया पर यहां दिक्कत की बाद यह लग रही है कि शाय टेलर ने में प्लॉट के बारे में कुछ जाद ही बता दिया है वेनम के पहले टीजर टेलर के बाद कई फैंस वेनम के प्रॉपर लुक को देखने के लिए बेचैन थे और कसम से यह लुक जवरदस्त है इतना जवरदस्त कि इंटरनेट वेनम के मीम से भड़ चुका है पर हम मीम देखके बाद में हसेंगे पहले इस टेलर के बारे में बात करते हैं तो ट्रेलर को देखके हमें मुवी के प्लॉट के बारे में कुछ जाद ही बाते पता चल रही हैं या फिर ऐसा हो सकता है कि जो भी हमें यहां पता चल रहा है वो मुवी का बस एक पार्ट हो असली कहाने कुछ और ही निकले तो गाइस मैं हूँ अमन से ना और आज मै लाइफ फांडेशन ने कई उल्टे काम किये हैं इन्हीं उल्टे कामों में से एक है Manipulation of Symbiotes तो लाइफ फांडेशन के इस Symbiotes को क्लेम करने के बाद इसे लाया जाता है फांडेशन के हैट Carlton Drake के पास पिछले टीजर में हमें शक था कि यह जो साइंटिस्स हमें दिखाय गया है वो Carlton Drake है पर इस टेलर में ये बात कंफर्म हो गई है इसके बाद हमें दिखता है Sony और Marvel का लोगो Venom X-Man Fantastic Four ये सब Marvel Comics के क्यारक्टर है इसलिए इन सभी की मूवी से पहले हमें Marvel का लोगो दिखता है जबकि Marvel Cinematic Universe की मूवी से पहले हमें Marvel Studios का लोगो दिखता है पर यहा आरे में हम पिछले टीजर टेलर में बात कर चुके हैं पर यहां हमें नई बात यह पता चली है कि एन जिस फर्म के लिए काम करती है वो फर्म Life Foundation के साथ किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है और Eddie Ann को बता रहा है कि यह foundation evil है तो Eddie Brock एक रिपोर्टर है जो कि उन लोगों का पी के लग रहा है कि यहां कहानी थोड़ी अलग है प्लस इस मूवी के डैक्टर के हिसाब से यह मूवी लूजली बेज है लीथल प्रोटेक्टर कॉमिक बुक पर तो इसका मतलब यह है कि हमें यहां एक बहतर वर्जन दिखेगा Eddie Brock का तो आगे हमें Carlton Drake का एक प्रॉपर लुक मिलता है जिनका रोल प्ले कर रहे है रिज एहमत कॉमिक्स में Carlton Drake एक टिपिकल बिजनसमैन है पर रिज एहमत का लुक कॉमिक के Carlton Drake से बहुत डिफरेंट है तो अगले शॉट में हम Eddie Brock को Carlton Drake का इंटर्व्यू लेते हो देख सकते हैं जो कि उससे किसी खदरनाक टेस्ट के बारे में पूछ रहा है जिसमें शायद लोगों की जान गई और Drake यहां इंटर्व्यू खतम कर रहे हैं पर Eddie को इस बारे में किसी और से पता चल रहा है जो कि उससे फॉलो करके खुद यह सब बता रही है मैं बोली रहा था कि इस टेलर ने हमें प्लोट के बारे में कुछ जादे बाते बता दी हैं तो Eddie की सोर्स उसे Life Foundation के काले कारणामों के बारे में बता रही है कि Drake यूमन और सिंबायोट के यूनियन में विश्वास रखता है और उसके हिसाब से यही की है हमारे evolution का पर इस वरे से कई test subject शायद मारे भी जा रहे हैं तो यहां हमें सिंबायोट का proper look भी मिलता है और पीछे के setup को देख के हम कह सकते हैं कि यहां testing हो रही है तो lethal protector comic में basically 5 सिंबायोट होते हैं scream, rat, agony, lasher और phage तो most probably Eddie ने इन पांचों को discover कर लिया है और शायद यहीं पर वो infect भी हो गया हो तो यहां Eddie मिल चुका है सिंबायोट से basically Venom, Eddie और सिंबायोट की combination को कहा गया है तो सिंबायोट के Eddie में घुसते ही उसके अंदर एक और personality आ चुकी है जो कि उससे कुछ कह रही है पर Eddie को यकीन नहीं हो रहा हाला कि अगले shot में हमें Drake के आद में दिखते हैं जो कि Eddie से Drake की property मांगने आये हैं जिसका मतलब Eddie ने Drake की facility से कुछ चुराया है या फिर एक सिंबायोट का पूरा container Eddie के body में घुस चुका है खेर जो भी हो इसके बाद हमें पहली बार सिंबायोट action में दिखता है ये clear है कि Eddie का सिंबायोट पर control नहीं है और इसलिए वो नहीं सिंबायोट action में है जिसके बाद शुरू होती है भगदर तो जो bike chase हमें पहले teaser trailer में दिखा वही same bike chase हम इस trailer में भी देख सकते हैं पर सिंबायोट touch के साथ प्लस यहां हम देख सकते हैं कि कुछ drones Eddie का पीछा कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि Drake को Eddie के अंदर गुसा सिंबायोट किसी भी हाल में चाहिए आगे की shots में हम Eddie को सिंबायोट से deal करते हुए सुनते हैं कि अगर वो उसमें रहेगा तो वो सिरफ बुरे लोग को नुकसान पहुचाएगा तो क्योंकि Eddie एक reporter है तो उसे पता है कि कौन अच्छा है और कौन बुरा और वो बुरे लोग को नुकसान पहुचाने के लिए ready है जो कि उसे anti-hero बनाता है क्योंकि heroes किसी को भी नुकसान नहीं पहुचाते जैसे कि Spider-Man जो कि Homecoming के end में वल्चर को बचाता है आगे हम देखते हैं Simba Art को Eddie को control करते हुए और उसे बताते हुए कि हम कुछ भी कर सकते है तो basically Simba Art V यानि हम शब्द का use कर रहा है जिसका मतलब वो Eddie की भी सहमती चाता है आगे हमें Eddie भागता हो दिखता है Ann Wing परिशान दिखती है पर सबसे important shot ये है जहाँ Eddie most probably Carton Drake की कैद में है जिसका मतलब Drake को Eddie की जरुरत है क्योंकि शायद वो ही सबसे successful subject रहा हो तो यहां Drake कह रहा है कि क्या तुम सब sacrifice कर दोगे जिसपे Eddie कह रहा है कि तुम्हें बहुत डरना चाहिए तो ऐसा हो सकता है कि ये अलग-अलग कट हो और असली बातचीत कुछ और ही निकले तो अगले कुछ shots में हमें movie का slogan भी दिखता है कि embrace your inner anti-hero तो हम सम्में एक hero और एक anti-hero होता है hero सब का भला चाहता है और anti-hero किसी भी हालत में भला चाहता है तो आप समझी रहे होंगे कि ये movie भी Deadpool और Suicide Squad जैसी होने वाली है जहाँ Venom अब एक anti-hero का नए example सेट करने वाला है और इसके बाद हमें पहला awesome look मिलता है Venom का जहाँ Simbiot और Eddie एक होकर बोल रहे है We are Venom ये look एकड़म परफेक्ट है अगर आपने comics या animated series में Venom को देखा है तो आप समझी रहे होंगे कि ये look कहाँ stand करता है लंबी आखें, शाक जैसे दांक, लंबी जीव और वाइट वेंस ये है एसली Venom हाला कि Spider-Man 3 के Topher Grace वाले Venom भी जबरदस्त थे पर उस movie में भीड कुछ जादा ही हो गए थी जिसके वएसे उस जादा शाइन नहीं कर पाए तो अब बात करते हैं VR Venom की Basically, Eddie और Simbiot की सोच अलग-अलग है पर एक दूसरे के Terms को Accept करने के बाद हमें Venom दिखता है यहाँ viewers देख सकते हैं internal conflict क्या होता है हम सब की अपनी problems होती है हमारे अपने पंगे होते हैं और हमारे अपने डीमन होते हैं यहाँ बस difference यह है कि Eddie Brock को उस डीमन को शो करने की पावर मिल गई है तो गाईस यह था Venom के official trailer का breakdown यह movie R-rated होगी पर फिर भी अगर मुझे कोई detail मिस हो गई हो यह आपके वास कोई नया fact है इस movie से later तो please हो में comment में ज़रूर बताएं साथी साथ में यह बताएं कि आपके हिसाफ से हमें comics वाला जूटा एडी दिखेगा या इस movie का Eddie Brock अलग होगा उपर से latest superhero news और awesome superhero facts के लिए हमें facebook, twitter, instagram और google plus से follow करना ना भूलें हम हर जगा है तो guys अगर आप Venom या Carnage को comics में देखना चाते हैं तो मैं आपको हमारी Deadpool Kills the Marvel Universe Again comic series recommend करूँगा साथी साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को like और share ज़रूर करें और इसे कई सारे super content के लिए हमारे चानल को subscribe करना ना भूलें thank you guys this is Amun Sina and you are super super peace